हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब। आज बनाने जा रही हूँ एक और नई डिजाइन का बेबी कैप। इस डिजाइन को आप बेबी के लिए, लेडीज के लिए भी बना सकते हैं, गर्ल्स के लिए भी बना सकते हैं। तो देखिए, सबसे पहले मैं इसमें फंदे डालूंगी। तो यहाँ पे हमने वूल को देखिए तीन धागों में ऐसे करना है। मैं थोड़े फंदे ही डाल के दिखाऊंगी आपको। ऐसे तीन धागे करने के बाद यहाँ पे हम डिजाइनर फंदे डालेंगे। तो देखिए ऐसे फंसा लिया और ऐसे किया, ये देखिए। आप देखिए ऐसे करेंगे यहाँ पे इस तरह से, ये देखिए एक फंदा ऐसे और एक ऐसे, ये देखिए इस तरह से। तो इस तरह से यहाँ पे हमने 81 फंदे लिए हैं, इक्यासी फंदे। ये इसमें 10 के मल्टीपल से फंदे पड़ते हैं। तो 80 फंदे लेने के बाद एक फंदा मैंने एक्स्ट्रा लिया है। आप इसको 120 फंदों में भी बना सकते हैं। अगर फुल साइज का बनाएंगे तो आप 120 फंदे लेके एक फंदा एक्स्ट्रा ले लीजिए। तो इस तरह से लेडीज का ये बन के कंप्लीट हो जाएगा। और यहाँ पे देखिए इसका ज्वाइंट भी पता नहीं चल रहा है। यहाँ पे देखिए ये ज्वाइंट आ रहा है, तो यहाँ पे भी ये डिजाइन आई हुई है। ये देखिए यहाँ पे मैंने सिला हुआ है इस तरह से। तो ऐसे देखिए बिल्कुल पता नहीं चलेगा पहनने के बाद। ये इसको मैंने बहुत ही आसान तरीके से बताया है। और देखिए यहाँ पे मैंने फंदे डालने के बाद दो उल्टे और दो सीधे का बॉर्डर मैंने बनाया है। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, बारह रो का बॉर्डर बनाया। आप यहाँ पे कोई सा बॉर्डर बना सकते हैं। तो इतना मैं कर लेती हूँ, फिर दिखाती हूँ आगे का। ये देखिए यहाँ पे 21 फंदे मैंने ले लिए हैं। इसमें 10 के मल्टीपल से फंदे पड़ते हैं। एक फंदा मैंने इसमें ऐड किया है। तो इस तरह से मैंने यहाँ पे ये टोटल इक्यासी फंदे इसमें लिए हैं, 81 फंदे। आप अपने प्रोजेक्ट के हिसाब से इसमें फंदे ले सकते हैं। हम आपको 21 फंदे में बता रहे हैं। तो यहाँ से देखिए, ये देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच, पाँच फंदे हमने इसमें सीधे बुन लिए। ये आपको बॉर्डर बनाने के बाद इस तरह से डिजाइन डालनी है। एक फंदा ब्लू, उसके बाद देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच, इस बूल को हम साथ में रखेंगे, छः, सात, आठ, नौ। नौ फंदे हमने सीधे बुन लिए सेंटर में। उसके बाद एक फिर से ब्लू और देखिए यहाँ पे पांच फंदे हमारे पास, एक, दो, तीन, चार, पाँच। और देखिए अगर ये वाली डिज़ाइन आप चौड़ी डालना चाहते हैं तो यहाँ पे आप ग्यारह फंदे की भी डाल सकते हैं। जैसे मैंने ये नौ फंदे रखे हैं तो इस तरह से भी आप कर सकते हैं। अब देखिए उल्टी रो में हमने ये फंदा उतार लिया, दो, तीन, चार, चार फंदे बुने। अब हम इसको देखिए ऐसे कर देंगे, यहाँ से एक इधर से ब्लू बना लेंगे, एक सेंटर का और एक इस साइड से। देखिए उसके बाद हम यहाँ पे एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, सात फंदे हमने सेंटर में बुने। अब देखिए एक इधर से, एक ये और एक यहाँ से, ये देखिए तीन फंदे हो गए मेरे पास। अब यहाँ से एक, दो, तीन, चार, चार इधर बना लिए। अब देखिए यहाँ से हम डिजाइन की तीसरी रो बुनेंगे, तो इस फंदे को हम उतारेंगे। ये देखिए दो, तीन, तीन फंदे बुने, इसको हम ऐसे कर देंगे, इधर से इसको बना लेंगे। अब यहाँ पे ब्लू से पांच फंदे हो जाएंगे तीसरी रो में। इस वाले धागे को हम ऐसे इसी में ले, ले जाएंगे, पांच हो गए। अब यहाँ पे एक, दो, तीन, चार और देखिए पाँच, पांच फंदे मेरे पास ये पीच कलर के रह गए। अब यहाँ से एक हमने ये पीच कलर का बुन लिया, दो, तीन, चार और देखिए पाँच। अब देखिए यहाँ पे एक, दो, तीन, ये देखिए तीसरी रो यहाँ पे कंप्लीट होती है। चौथी रो उल्टी तरफ यहाँ से एक फंदा हम उतारेंगे और देखिए एक बुन लेंगे। अब इस फंदे को हम ब्लू कलर से बुनेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः और एक इधर से ले लेंगे, सात। सात बनाने के बाद एक, दो, तीन, तीन सेंटर में रह गए मेरे पास। अब देखिए यहाँ से एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः और एक इधर से सात। अब देखिए यहाँ से एक और ये दो, दो फंदे मेरे पास रह गए। अब देखिए यहाँ से इस फंदे को हम उतार लेंगे और इसको ब्लू से बढ़ा लेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, एक इधर से। तो देखिए नौ फंदे हो गए मेरे पास, एक सेंटर में रह गया मेरे। ये देखिए ऐसे बीच का। अब यहाँ से एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ और एक इधर से नौ, एक लास्ट में यहाँ पर ये देखिए इस तरह से, ये देखिए, ये देखिए सीधे तरफ से ये पांचवी रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए छठवीं रो, ये छह रो का डिजाइन है पूरा, छह रो में कंप्लीट हो जाएगा। अब देखिए इस रो में आप ध्यान दीजिए, यहाँ पे देखिए अब हम फर्स्ट रो रिपीट करेंगे, जैसे हमने फर्स्ट रो में यहाँ पे पांच फंदे बुने थे वैसे ही। देखिए तीन और चार, पाँच, पाँच बुन लिए ऐसे। अब देखिए हम ब्लू कलर से एक फंदा बुनेंगे ऐसे। उसके बाद यहाँ पे देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ, ये देखिए इस तरह से। अब यहाँ पे एक ब्लू आ जाएगा मेरे पास। उसके बाद देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच, इस तरह से देखिए ये डिजाइन डल के कंप्लीट हो गई। ऐसे ऐसे ही इन्हीं सिलाइयों को आपको रिपीट करते जाना है, तो आगे आगे इस तरह से ये बन के कंप्लीट होती जाएगी। ये देखिए यहाँ पे मैंने ये लंबाई इसकी बना के कंप्लीट कर ली। तो यहाँ पे एक, दो, तीन, चार, चार डिजाइन मैंने ये ब्लू की डाली है, एक, दो, तीन, चार, चार इसकी पड़ी हुई हैं। तो यहाँ पे अब हम पूरी रो इस पीच कलर से बना देंगे। ये देखिए इस रो में ये डिजाइन का एंड हो जाएगा। इसको अब हम ख़त्म करेंगे, आगे दूसरी डिजाइन डालेंगे। तो यहाँ से आप देखिए हम पूरी रो ऐसे बना लेंगे इसी कलर से। देखिए इस तरह से सभी फंदे हम इसी कलर से बुनते हुए जाएंगे इस तरह से। तो हम ये रो कंप्लीट कर लेते हैं। एक रो मैंने कंप्लीट कर ली। अब देखिए हम यहाँ से इस तरह से पूरी रो सीधा बुन लेंगे इसी पीच कलर से, दूसरी रो तो बना लेते हैं। ये देखिए इधर से मैंने रो पूरी कर ली। अब देखिए हम दो रो और इस कलर से बनाएंगे, एक इधर से उल्टी और एक उधर से सीधी। तो यहाँ पे हम दो रो कंप्लीट करके फिर दिखाते हैं। ये देखिए यहाँ पे मैंने दो रो की जगह तीन रो बना दी, एक रो हमने उल्टी और बना दी है। तो यहाँ से अब देखिए हम फंदे घटाएंगे। तो देखिए इस तरह से एक, दो, तीन, चार, पाँच। पाँच फंदे बनाने के बाद हम दो का एक करेंगे ऐसे। अब यहाँ से एक, दो, तीन, चार, पाँच। पाँच बनाने के बाद दो का एक कर देंगे। तो इस तरह से हम पूरी रो बनाएंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, यहाँ पे दो का एक। तो हम ये रो ऐसे ही बना लेते हैं। ये देखिए इस तरह से पूरी रो मैंने बना ली है। और देखिए यहाँ पे हमने ये लास्ट में दो का एक किया। यहाँ पे मेरे पास चार फंदे बचे हैं। तो अब हम जब ये यहाँ पे चार फंदे सेंटर में भी रह जाएंगे तब हम यहाँ से दो का एक करने लगेंगे, क्योंकि इधर से भी फंदा घटना चाहिए। तो यहाँ पे चार बचे हैं तो इसलिए हमने इधर अभी नहीं घटाया। तो यहाँ से अब पूरी रो उल्टा बना लेंगे, इधर कोई फंदा नहीं घटाएंगे, ऐसे ही बुनते जाएंगे। तो हम इस रो को बना के कंप्लीट करते हैं। उल्टी रो मैंने कंप्लीट कर ली। अब देखिए हम यहाँ से एक फंदा उतार लेंगे, दो, तीन, चार, चार फंदे बुनेंगे और यहाँ पे दो का एक कर लेंगे ऐसे। उसके बाद देखिए एक, दो, तीन, चार, ऐसे ही हम इस रो को बनाएंगे। यहाँ पे चार फंदे बुन रहे हैं और देखिए इस यहाँ पे भी मेरे पास चार फंदे हैं लास्ट में हैं। तो एक रो ये वाली बनाने के बाद अगली रो से हम यहाँ पे भी लास्ट में दो का एक करने लगेंगे। इस रो में अभी नहीं घटाएंगे हम, उल्टी रो पूरा उल्टा बुनेंगे। इसी तरीके से हम उसके बाद देखिए फिर तीन बुन के इसको दो का एक कर देंगे, फिर दो बुन के ऐसे करके एक फंदा जब ये रह जाएगा, एक एक फंदा, तब मैं दिखाऊंगी आपको। ये देखिए इस तरह से मैंने सभी फंदे घटा लिए हैं। अब देखिए मेरे पास एक एक फंदा जो ये हरी वाला था वो वाला बचा है। तो अब हम यहाँ से देखिए इन फंदों में से सभी में से सुई को डाल देंगे इस तरह से, ऐसे। ये देखिए अब सिलाई को हमने निकाल लिया और देखिए इस वाले में से हम ऐसे इसको कर लेंगे। देखिए होल भी ऐसे बंद हो जाएगा और एक बार हम और इन्हीं में से सुई को निकाल देंगे। अब देखिए हम इसे यहीं से ऐसे पलट के उल्टा कर लेंगे, ये देखिए, और यहाँ से पकड़ के इसको मिलाते हुए पूरा सिल देंगे नीचे तक। ये देखिए ऐसे कर लेंगे।
लास्ट तक इसको ऐसे ही मिलाते हुए सिलेंगे। यहाँ से देखिए जो कलर जैसा है उसको हम वैसे ही मिला के सिल देंगे। जो फंदा मैंने उतारा है उसी को मैं ले रही हूँ। अब देखिए इधर भी हम ऐसे ही सिलते जाएंगे। इस बूल को हम अंदर करेंगे थोड़ा सा, जो बूल फंदे डालते समय बची हुई है। ये देखिए यहाँ पे हम पक्का कर लेंगे। इस बूल को हम थोड़ा सा अंदर के साइड ले जाएंगे, उसके बाद हम इसमें नॉट लगाएंगे ताकि यहाँ से ये दिखाई ना दे। ये देखिए ऐसे यहाँ पे हम इसे लपेट देंगे ऐसे ऐसे। अब इसको हम कट कर देंगे। तो देखिए इस तरह से ये, ये देखिए इस तरह से मैंने इसको सिल के कंप्लीट कर लिया। अब देखिए हम इसमें पॉम पॉम बनाएंगे। तो पॉम पॉम हम इसमें देखिए तीन फिंगर को हम ऐसे लपेटते जाएंगे। डबल बूल ली है मैंने दोनों कलर से। इस तरह से जितना ये मोटा चाहिए आपको पॉम पॉम उस हिसाब से आप इसमें लपेटते जाइए ऐसे। इस तरह से हम इसमें लपेट लेंगे। ये हो गया। अब इसके बाद हम अब देखिए इस बूल को हमने यहाँ से कट कर दिया ऐसे। अब देखिए यहाँ से हम सेंटर से इस धागों को ऐसे कर लेंगे। ये देखिए इसको हमने निकाल दिया। अब इन्हीं धागों से हम बांध देंगे इसे अच्छे से। ये देखिए यहाँ पे हमने नोट लगा दी। वापस हम इसको इधर को लाएंगे, अच्छे से इसे बांध लेंगे। ये देखिए इस तरह से। अब हम इसे कट कर देंगे ऐसे।
ये देखिए इस तरह से इस धागे को हम नहीं कट करेंगे क्योंकि हम इससे सिलाई करेंगे इसमें। तो देखिए ऐसे करके इसको हम मिलाते हुए इसको कट कर लेंगे। ऐसे पकड़ लेंगे और देखिए जो मुझे एक्स्ट्रा वूल इसमें लगेगी उसको हम ऐसे काट देंगे। ये देखिए, ये देखिए, ये देखिए इस तरह से हमने इसी धागे में ऐसे सुई को डाल के और इस साइड में टाँक देना है। इसको हमने ऐसे कर लिया। ये देखिए अब हल्का सा हम यहीं से थोड़ा थोड़ा ऐसे टाँक देंगे इसको ताकि ये खुले नहीं। यहाँ पे हम नॉट लगा देंगे उसके बाद। ये देखिए।